पचहत्तरवा और आखिरी दिन 75 hard coding challenge का। बहुत ही खुशी हो रही है दोस्तों आज इस दिन के दिन, क्योंकि मैंने लगातार पचहत्तर दिन तक, लगातार 75 डे तक जो है आपके लिए HTML, CSS और JAVASCRIPT को पढ़ाया है और आज ये लास्ट वीडियो है। काफ़ी ज़्यादा खुशी हो रही है मेरे को, काफ़ी ज़्यादा अचीवमेंट ही कुछ अचीव किया है हमने, ऐसा फीलिंग आ रहा है। आप सबने काफ़ी ज़्यादा साथ दिया है मेरा इस पूरे चैलेंज के दौरान। पंद्रह सितंबर से हमारा चैलेंज शुरू हुआ था और आज हमारा जो है तीन दिसंबर को ये चैलेंज खत्म हो रहा है। पचहत्तर दिन हमारे हो चुके हैं कंप्लीट। बीच में हमने तीन दिन का डिले ले लिया था, दिवाली पर हमको थोड़ा सा ब्रेक मिल गया था, लेकिन लगातार जो है हमारा चैलेंज चला है और पूरा हमने बस तीन दिन छोड़ के पूरा challenge completed किया है। और HTML को हमने दस दिन के अंदर कंप्लीट किया, बीस दिन के अंदर हमने CSS को कंप्लीट किया और पूरे पैंतालीस दिन से हम जो है लगातार js को पढ़ रहे हैं। हमने js के अंदर कुछ भी नहीं छोड़ा, सब कुछ पढ़ लिया है हमने, सबके सब कुछ पढ़ लिया है। अगर आप जाओगे हमारे youtube channel के ऊपर, यहाँ पर देखिए मैं अपने youtube channel के ऊपर जाता हूँ, आपको व्यू चैनल पर आपको दिखाता हूँ क्या क्या हमने कवर कर लिया है पूरा का पूरा। आप देखो playlist मैंने आपके लिए तैयार कर रखी है, यहाँ पर आप playlist पर क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पर आपको हमारी जो seventy seventy five hard coding challenge की आपको playlist मिल जाएगी। ठीक है, दो महीने पहले हमने शुरुआत की थी डे वन से लेके, फिर हमने सबको जो है इंट्रोडक्टरी HTML से शुरू किया और आज हम आ चुके हैं लगभग देखो यहाँ पर, ठीक है ठीक है, यहाँ पर आ चुके हैं। हमने लास्ट जो है JAVASCRIPT का कैलकुलेटर बना लिया डे सेवेंटी फोर पर। आज ये सेवेंटी फाइव वीडियो है, इतना सारा content हमने जो है बना लिया है, पूरा HTML कवर कर लिया, पूरा CSS कवर कर लिया। अब जो है बाकी है बस JAVASCRIPT की लास्ट वीडियो की। ठीक है, इस वीडियो में जो है आपको एक project बनाएंगे, रैंडम कलर जनरेटर बनाएंगे। कैसा कलर जनरेटर ना होगा, देखिए ओपन विद लाइव सर्वर से आपको जो दिखा देता हूँ किस तरह का project हम बनाए वाले हैं। बिल्कुल सिंपल project होगा। हमारे बैकग्राउंड में, हमारे वेब पेज के में एक रैंडम कलर जनरेट करेंगे एक बटन के माध्यम से, js का कुछ लॉजिक लगाएंगे उसके पीछे और फटाफट से जो है इस वीडियो को आपको एक बहुत ही अच्छी तरह से आपको शो करूंगा। ठीक है, क्या हमने इसके अंदर लॉजिक लगाया है। हमें देखिए यहाँ पे एक हेक्स कोड आ रहा है, इस हेक्स कोड का जो कलर होता है वो पीछे बैकग्राउंड में आ रहा है। बस इतना सही है। क्लिक में जैसे क्लिक करूंगा एक नया कलर जनरेट होगा, ठीक है, एक नया हेक्स कोड जनरेट होगा, उसका जो है कलर जनरेट होगा। ठीक है, जैसे देखिए जैसे ही हेक्स कोड चेंज हो रहा है वैसे ही जो है पीछे का उसका बैकग्राउंड कलर जो है चेंज हो रहा है। बस इतना सही है, रैंडम कलर हम एक जनरेट कर रहे हैं। कैसे बनाया है वो अब देखते हैं। तो हमने इसके लिए क्या किया है, एक्सटर्नल फाइल्स का यूज़ किया है। इंडेक्स डॉट HTML के अंदर हमने लिंक कर दिया है स्टाइल डॉट CSS को। ये मैं आपको पहले बता चुका हूँ, इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों तरह से आप यूज़ कर सकते हो। ठीक है, और स्क्रिप्ट डॉट js को हमने लिंक कर दिया है। यहाँ पे हमने फाइल बना ली है। ठीक है, script dot J S, style dot C S S और index dot H T M L. Simple से हमने HTML का पेज बनाया है, डिव एक क्लास बनाई है मेन। ठीक है, ये सेमेंटिक टैग्स है, ये हम पढ़ चुके हैं। सेमेंटिक टैग्स क्या होता है, हमारे कंटेंट को डिस्क्राइब करने के काम आते हैं। तो मेन टैग के अंदर हमने क्या किया है, क्लास बनानी है मेन। ठीक है, डिव को एक क्लास बनाई है कंटेनर, एक और डिव बनाया उसके क्लास एक कंटेनर, उसके अंदर हेडिंग बनाएंगे एस टू जिसकी I D है कलर कोड। ठीक है, और इसके अंदर हैशटैग कुछ भी लिख दिया अभी हमने, इसको हम बाद में चेंज करेंगे इस आउटपुट को। एक बटन बनाया जिसकी I D है बटन और क्लिक मी नाम का हमने बटन बना लिया है। ठीक है, ये हमारा क्लिक मी नाम का बटन है और इसको स्टाइलिंग कैसे की है वो हम स्टाइल डॉट CSS में जाते हैं। ठीक है, मार्जिन पैडिंग जीरो कर दिया यूनिवर्सल सेलेक्टर से, बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स और फॉन्ट फैमिली में आप कुछ भी फॉन्ट को सेलेक्ट कर सकते हो। बॉडी में हमने क्या किया है, सबसे पहले बैकग्राउंड कलर को ब्लैक कर दिया है। ठीक है, और ट्रांजिशन देना जीरो पॉइंट फाइव सेकंड की। जैसे ही हमारा पेज लोड होगा तो सबसे पहले कुछ ना कुछ हमारा कलर आ जाएगा, बैकग्राउंड कलर तो बॉडी को डिफॉल्ट में ब्लैक दे दिया। ठीक है, तो मेन जो हमारा है डिव उसमें क्या करना है, विड्थ दे दो हंड्रेड परसेंट, ठीक है, हाइट दे दो हंड्रेड वी एच की, display flex justify content center align item center, जिससे क्या होगा ये बीच में आ जाएगा, हमारा जो डिव है ये बीच में आ जाएगा। ठीक है, समझ गए। फिर कंटेनर को क्या करना है, विड्थ दे दी तीस आर ई एम की, पैडिंग दे दी, बॉर्डर रेडियस दे दिया, बैकग्राउंड कलर दे दिया, फॉन्ट साइज दे दिया, टेक्स्ट अलाइन सेंटर दे दिया, जिससे कि सेंटर में आ गया। फॉन्ट साइज इसका जो है फोर्टी पिक्सल कर दिया, जिससे कि थोड़ा बड़ा हो गया, समझ गए। फिर बटन को क्या स्टाइल दे रहा है कि मार्जिन दे रहे हैं टॉप से पाँच पिक्सल की, फॉन्ट साइज बढ़ा दिया, विड्थ पूरी की पूरी ले लेंगे, डिस्प्ले ब्लॉक कर दी इसकी, बैकग्राउंड कलर ब्लैक कर दे दिया, वाइट, बॉर्डर इसकी कुछ भी नहीं दी और बॉर्डर रेडियस को पाँच पिक्सल कर दिया। इस तरह का हमारा जो है ये बटन जो है क्लियर होकर हमारा आ चुका है, पूरी इसने विड्थ ले लिया, ये हमारा जो है कंटेनर है, ठीक है। ये हो गया हमारा स्टाइल डॉट CSS। मेन जो काम है क्या आता है सीधे JAVASCRIPT का। अब देखिए क्या किया हमने, यहाँ पर एक वेरिएबल बनाया है, सॉरी दोस्तों, एक हमने बनाया है एक एरो फंक्शन, ठीक है। हमने बनाया है एक एरो फंक्शन। एरो के फंक्शन कैसे बनाते हैं, वो जो है एडवांस js के कॉन्सेप्ट है। हमने अभी तक जो है बेसिक js पढ़ी है, बेसिक js में जो है एरो फंक्शन नहीं आते हैं, एडवांस js जब पढ़ेंगे तो वो आते हैं बाद में, ठीक है। तो एरो फंक्शन क्या होता है, एक फंक्शन बनाने का एक नया तरीका होता है बस। कैसे बनाते हैं, सबसे पहले डेटा टाइप लिखेंगे, कॉन्स्ट लिख दिया, वेर लेट कॉन्स्ट कुछ भी लिख सकते हैं, गेट कलर जो है फंक्शन का नाम लिखा, is equal to लिखेंगे, is equal to के बाद जो है हम पैरेंथेसिस देते हैं, पैरेंथेसिस के बाद is equal to और ये देते हैं अपना, अपन को ग्रेटर देन जो होता है वो देते हैं। इसको कहते हैं फैट एरो फंक्शन, ठीक है। इसको कहते हैं फैट एरो, इसको कहते हैं क्या कहते हैं, फैट एरो। फिर उसके बाद हम जो है हम देते हैं करली ब्रेसेस, ठीक है, और करली ब्रेसेस के अंदर जो है पूरा कोड लिखते हैं, तो ये बन जाता है एक एरो फंक्शन, ठीक है। ये एक फंक्शन बनाने का एक नया तरीका है जिससे कि जल्दी से जल्दी जो है फंक्शन को क्रिएट किया जा सके। सिंगल लाइन देखो हमने जो फंक्शन को क्रिएट कर दिया है, वरना जो है फंक्शन को क्रिएट करने में काफ़ी ज़्यादा हमको प्रॉब्लम आती है, मतलब प्रॉब्लम तो नहीं आती है लेकिन थोड़ा बड़ा कोड हो जाता है, इसलिए जो है एक नया तरीका एडवांस जिसके अंदर आया एरो फंक्शन जिसे कहते हैं। अब यहाँ पे देखिए हमने वेरिएबल बनाया है कॉन्स्ट रैंडम नंबर नाम का, इसमें क्या कर रहा है मैथ डॉट फ्लोर तो बाद में लगाया, पहले समझिए क्या लगाया हमने, पहले हमने लगाया मैथ डॉट रैंडम, हम एक रैंडम जो है नंबर जनरेट कर रहे हैं, एक नंबर रैंडम नंबर जनरेट करेंगे, कहाँ से कहाँ तक करेंगे, जीरो से लेके one six triple seven two one five. अब आप सोचिए कि हमने यहीं तक क्यों किया है, ये एक नंबर होता है दोस्तों जिस जो हेक्स कोड को जनरेट करने के लिए जो हम यूज़ करते हैं, ये डिफॉल्ट है, यही आपको यूज़ करना पड़ेगा one six triple seven two one five, इसका कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है, यही यूज़ करते हैं, ठीक है। तो जीरो से लेके कुछ भी एक जो है नंबर हमारा यहाँ पे शो करेगा, कोई भी रैंडम नंबर जनरेट होगा, ठीक है। तो पॉइंट में ना जाए इसलिए हमने क्या किया है कि मैथ डॉट फ्लोर फंक्शन को लगा दिया है, या अगर जैसे one six triple seven two one कुछ एक लाख दो हज़ार पाँच सौ बारह पॉइंट कुछ नंबर जनरेट हुआ, तो पॉइंट को कुछ हटा के वो जो नीचे का नंबर होगा ना, मैथ डॉट फ्लोर फंक्शन, हम जब मैथ मेथड पढ़े से तब पढ़ा था कि नीचे का नंबर जो होगा, जैसे 1.5 है तो उसको 1 कर देगा, 2.2 है तो उसको 2 कर देगा, 2.3 है उसको भी 2 कर देगा, 2.6 है उसको भी 2 कर देगा। तो मैथ डॉट फ्लोर फंक्शन क्या करता है, फ्लोर पे ले आता है इंटीजर को, ठीक है। उसके बाद हमने रैंडम कोड नाम का एक और वेरिएबल बनाया, उसमें क्या कह रहे हैं कि हैश हमने एक स्ट्रिंग ले लिया, प्लस कर दो रैंडम कोड, ठीक है। रैंडम कोड जो हमने बनाया ये, मतलब सॉरी रैंडम नंबर जो हमने अभी जनरेट किया उसको किसमें डॉट टू स्ट्रिंग, इसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करो, कौन सी कितनी स्ट्रिंग में 16। जब हम हेक्स कोड बनाएंगे तो 16 उसका आपको लिखना पड़ेगा कि 16 इसका हेक्स कोड के लिए लिखना पड़ता है, टू डॉट टू स्ट्रिंग में तो 16 में लिखना पड़ेगा, तभी जाके हमारा जो है हेक्स कोड की वैल्यू निकल के आएगी। फिर हम कंसोल में क्या कर रहे हैं कि रैंडम नंबर को प्रिंट करा दो और रैंडम कोड को प्रिंट करा दो। तो देखना यहाँ पे जब हम क्लिक कर रहे हैं तो इंस्पेक्टर जैसे क्लिक करोगे ना, तो देखना कंसोल पे हम जाते हैं तो देखना जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक हमारा जो है रैंडम नंबर जनरेट हुआ है, रैंडम नंबर कंसोल में, और उसका जो है हेक्स कोड जनरेट हुआ है। इस रैंडम नंबर से एक हेक्स कोड जनरेट हुआ है, ठीक है। और वो दो, दोनों के दोनों हमने क्या किया है कि हमने उसको कंसोल में प्रिंट करा लिया है। उसके बाद हम क्या करें कि डॉक्यूमेंट में बॉडी में जाओ, स्टाइल में बैकग्राउंड कलर को क्या कर दो, रैंडम कोड में जो कोड आया है ना उस कोड को लगा दो। तो हैश प्लस वो जो कोड आया है उसको करके स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके ये अपने आप जो है उसको रैंडम कोड में डाल देगा, उसको स्टाइल में बैकग्राउंड कलर में जो बैकग्राउंड कलर है उसको चेंज कर देगा, ठीक है। अब फिर हम क्या कह रहे हैं कि document dot get element by I D से कलर कोड को पकड़ो। कलर कोड में क्या है, जो ये एच टू है ना, एच टू, अब एच टू में जो है यहाँ पर भी तो शो होना चाहिए कौन सा कलर कोड आपने डाला है, ठीक है, कौन सा कलर, कौन सा हैशटैग, कौन सा हैशटैग, कौन सा जो है हमें कलर कोड आया है, उसको क्या कर दो, उसको चेंज करेंगे। इनर टेक्स्ट में क्या डाल दो, उसके रैंडम कोड, जो रैंडम कोड आया है पहले उसको उसमें डाल दो और जो है बैकग्राउंड कलर के हिसाब से उसको चेंज कर दो। बस इतना सा हमने किया है। और इस पूरे को जो हमको कॉल भी कराना पड़ेगा फंक्शन को, तो हम क्या कर रहे हैं कि इनिशियल कॉल हमने सबसे पहले इनिशियल कॉल कराएंगे, गेट कलर को सबसे पहले कॉल करा देंगे। और जब बटन से, जब बटन से कॉल होगा ना तो क्या होगा कि document dot get element by I D पे जाओ, जो बटन है, बटन किसकी आईडी है, इसकी आईडी है बटन की, ठीक है, बी टी एन हमने दिया है। उसको क्या करो, एक इवेंट लिसन लगाओ कि क्लिक वाला इवेंट फंक्शन लगाओ और गेट कलर जो फंक्शन है उसको कॉल करा दो। बटन पर जैसे कोई क्लिक कर दो ये फंक्शन जो कॉल हो जाएगा। और इनिशियल कॉल सबसे जैसे ही पेज रिफ्रेश होगा तो इनिशियल कॉल होगा इस वाले फंक्शन से, और क्लिक जब कोई बटन पे क्लिक करेगा तो क्लिक वाले फंक्शन को, क्लिक वाले इवेंट को कॉल करेगा, क्लिक वाले इवेंट पर जैसे क्लिक करेगा तो गेट कलर वाला फंक्शन चल जाएगा और ये वाला कोड पूरा जो रन हो जाएगा और हमारा जो है एक रैंडम कलर जो है जनरेट होकर यहाँ पे आ जाएगा। जितनी बार क्लिक करोगे यहाँ पे जो एक रैंडम कोड, रैंडम नंबर आएगा, फिर एक रैंडम कोड आएगा, फिर इस हेक्स कोड का जो कलर होगा वो जो है हमारे बैकग्राउंड में आ जाएगा। यहाँ पर जो है हम क्लिक व्यू पर जैसे क्लिक करते रहेंगे। बस इतना सा सिंपल सा project था। आई होप आपके समझ में आ गया होगा कितना सिंपल project हमने बनाया है, ठीक है। तो आप भी और ऐसे JAVASCRIPT के project बना सकते हो और भी हम आगे videos लेके आएंगे। आज हमारा 75 डे था, हमारा ये challenge completed हो चुका है। इसका मतलब ये नहीं कि अब हम कुछ और videos बनाएंगे नहीं, हम और आपके लिए और क्वालिटी content जनरेट करने की कोशिश करेंगे। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको हमारा challenge पसंद आया तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आज तो कम से कम लिखिए कि आपको हमारा challenge कैसा लगा है। प्लीज़ आज आपके सपोर्ट की बहुत जरूरत है। आज हमको पता चलेगा कि लास्ट में हमने पिछहत्तर दिन की जो मेहनत है वो कितनी रंग लाई है, आपको कितना content पसंद आया है। कि हमने काफ़ी ज़्यादा मेहनत के साथ पूरा content आपको समझाने की कोशिश की है। सारे ही सारी videos आपको जो हमारे चैनल पर मिल जाएंगी, यूट्यूब पर जाइए, वहाँ पर आप देखिए पूरी की पूरी playlist की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। लास्ट वीडियो दोस्तों पूरा पूरा मेहनत से हमने पढ़ाया है, HTML पढ़ाया है, CSS पढ़ाया है, लूप्स पढ़ाए हैं, JAVASCRIPT के अंदर data type, switch statement, ternary operator सब कुछ पढ़ा दिया है। प्लीज़ जाके देखिए, ठीक है दोस्तों। बस इतना ही कहूँगा, मिलेंगे आप सब नेक्स्ट वीडियो में। बहुत ही बहुत अच्छा लग रहा है आज के दिन, तो thank you, thank you, thank you very much, thank you.